हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे G L E. G L E मतलब gold leaf electroscope. Gold leaf मतलब क्या यहाँ पे गोल्ड की पत्तियां लगी होती है? बिल्कुल, यहाँ पे गोल्ड की लीफ लगी होती है। अब जी एल ई होता क्या है, इसका यूज कैसे किया जाता है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या क्या है, तो वो देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये बना कैसा होता है, मतलब इसकी लुक्स कैसे होते हैं, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक ग्लास जार ले लेते हैं। अब यहाँ पर जो ये हमने ग्लास जार बना दिया, कि इसकी यही शेप कंफर्म होती है क्या, ये ऐसा ही होगा, मतलब सिलेंड्रिकल शेप होगी, रेक्टेंगुलर शेप होगी, सर्कुलर शेप होगी, कैसी होगी, तो कैसे भी ले लो। यहाँ पर बस हमें ग्लास जार लेना, ग्लास का बना हुआ जार ले लेना, ठीक है। यहाँ पर हमने एक इंसुलेटेड कॉर्क लगा दिया, मतलब इस जार के ऊपर हमने ढक्कन लगा दिया, ठीक है। ये यहाँ पे इंसुलेटेड है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंसुलेटेड है। और इसके अंदर एक होल कर दिया। ये जो यहाँ पे इसका कॉर्क है, ढक्कन है, इस पे हमने एक होल कर दिया और इस होल के अंदर से एक मेटालिक रोड डाल दी। क्या डाल दी यहाँ पे, ये हमने एक मेटालिक रोड, तो नाम लिख देते हैं मेटालिक रोड, मतलब मेटल से बनी हुई रोड। ये क्या था हमारे पास, यहाँ पे लिख देते ग्लास जार, और ये क्या था यहाँ पे इंसुलेटेड कॉर्क, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमने ऊपर लगा दिया एक मेटालिक डिस्क। ये वाली चीज क्या है, मेटालिक डिस्क, ये भी मेटल की बनी हुई है, मेटालिक डिस्क, ठीक है। बट यहाँ पे गोल्ड की लीफ कहाँ पर है, गोल्ड लीफ जो सोने की पत्तियां हैं वो यहाँ पर लगा दिए, जो कि लैब के अंदर नहीं होता, वरना तो बच्चे इसकी गोल्ड लीफ को उठा के भाग जाएंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या है, गोल्ड लीफ। ये वाली दोनों जो लीफ हैं, पत्तियां हैं, इनको हम बोलते हैं गोल्ड लीफ। गोल्ड की जगह एल्यूमिनियम भी यूज किया जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कुछ और भी होता है, लेकिन उसका यूज हम बाद में बताएंगे, तो बाद में ही लगाएंगे। तो इसके अंदर हमने क्या किया, एक रोड और ले ली, यहाँ पे ये रोड है, कौन सी रोड, किसकी बनी हुई रोड, उसको बताने से पहले सबसे पहले हम थोड़ा सा टॉपिक के बारे में जानते हैं क्या। अब जो ये टॉपिक है हमारा G L E, gold leaf electroscope, G L E. अब इलेक्ट्रोस्कोप, इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? वैसे तो देखो इलेक्ट्रो का मतलब होगा इलेक्ट्रॉन, बट यहाँ पर हमें इलेक्ट्रॉन की बजाय बोलना है charge, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो charge इलेक्ट्रॉन ही हो, वो तो पॉजिटिव charge भी हो सकता है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रो का मतलब है charge, स्कोप का मतलब जो ऑब्जर्व करे, जो मेजर करे, ठीक है। तो जो charge के बारे में बताए, तो एक तरह से जो जीएलई है उसका यूज क्या होगा? जीएलई का यूज होता है to detect the presence of charge, to detect the presence of charge. Second है, एक तो ये बताएगा कि कहीं पर भी charge है या नहीं है। अब charge की कोई लुक्स तो होती नहीं है जो हम देख के बता दें कि अरे इस पे तो पॉजिटिव charge है या इस पे नेगेटिव charge है, इस पे charge है भी या नहीं है, तो देखने से तो पता चलेगा नहीं, तो उसकी मेजरमेंट हमें करनी पड़ेगी। तो जीएलई की हेल्प से हम बता पाएँगे कि किसी भी बॉडी पर, किसी भी मटेरियल पर charge है या फिर नहीं है, ठीक है। तो प्रेजेंस ऑफ charge को डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद to find polarity, to find polarity of charge. Second ये, ये भी बता सकता है कि जो charge है उसकी पोलैरिटी क्या है, क्या वो पॉजिटिव पोलैरिटी का है या फिर वो नेगेटिव है, मतलब पॉजिटिव charge है या नेगेटिव charge है। Third, to determine the potential difference, determine the potential difference. Potential difference को डिटरमाइन करने के लिए भी जीएलई का यूज किया जाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम इसकी वर्किंग देखते हैं कि जीएलई काम कैसे करते हैं, ठीक है। तो जीएलई के अंदर ध्यान से देखना, बिल्कुल इजी सी वर्किंग है, बहुत एक मिनट में समझ में आ जाएगी। यहाँ पर हमने एक रोड ले ली है। अब जो रोड हमने ली है, मान लेते हैं हमने माना है कि उस रोड पे पॉजिटिव charge है, मतलब कोई ग्लास की रोड ले ली। ग्लास की रोड पे हमें पता है कौन सा charge होता है, पॉजिटिव charge होता है, ठीक है। पॉजिटिव charge की हमने ग्लास रोड ली। अब देखो जो ग्लास की रोड होगी ना, जैसे हमारे पास कुछ भी हो गया जो ग्लास का बना हुआ हो, जैसे मान लो ये है, अब इस पे अगर पॉजिटिव charge है वो हमें देखने से तो नहीं पता चलेगा कि इस पे पॉजिटिव charge है या इस पे charge है भी या नहीं है। स्टार्टिंग में हम मान के चलते कि इस पे charge है ही नहीं। तो जो जीएलई है, जब तक यहाँ पे कोई रोड नहीं होगी तो ये जो गोल्ड की लीफ है ना, ये ऐसे होंगी, बिल्कुल ऐसे पड़ी होगी एक दूसरे के नज़दीक नज़दीक। अब क्या हुआ, ये पॉजिटिव charge की ग्लास रोड हम नज़दीक ले आए, किसके नज़दीक, मेटालिक डिस्क के पास ले आए। अब जैसे ही मेटालिक डिस्क के पास पॉजिटिव रोड आई, इसको टच करवा दो। टच करवाते ही ये पॉजिटिव charge कहाँ ट्रांसफ़र हो गया, जैसे ही रोड को हमने डिस्क से टच करवा दिया। टच करवाना ज़रूरी है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि टच नहीं करवाएंगे तो नेगेटिव charge इंड्यूस हो जाएगा। तो अगर हम कांटेक्ट करवा रहे, कांटेक्ट करने से इसका पॉजिटिव यहाँ ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है। तो यही पॉजिटिव charge अब मेटालिक रोड के ऊपर से होता हुआ ये आ गया, मेटालिक रोड पे होता हुआ कहाँ पर चला गया, गोल्ड की लीफ पर चला गया, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, रोड को टच करवाया, पॉजिटिव चार्ज्ड रोड को टच करवाया किससे, डिस्क से। तो डिस्क पे भी आ गया पॉजिटिव charge. डिस्क से ये charge कहाँ ट्रांसफ़र हो गया, रोड पे, तो रोड पे भी आ गया पॉजिटिव charge. रोड पर से ये charge कहाँ ट्रांसफ़र हो गया, गोल्ड की या एल्यूमिनियम की लीफ पे, तो उन पे भी आ गया पॉजिटिव charge. अब देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, पहले यहाँ पर क्या था कि ये जो दोनों की दोनों लीफ थी गोल्ड की, ये ऐसे थी, ठीक है। अब इस पे भी पॉजिटिव, इस पे भी पॉजिटिव, तो ये आपस में क्या करेगी, पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेगी और दूर दूर हो जाएंगी। तो यहाँ से जो कंक्लूजन निकलता है, मतलब गोल्ड की दोनों लीफ पे पॉजिटिव charge आया तो क्या आ गई, रिपल्शन आ गई, दोनों लीफ एक दूसरे से दूर हो गई। अगर दूर हो गई, रिपल्शन आ गई, तो यहाँ से कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन निकला कि जो रोड है उस पर charge है, charge is present.
तो यही तो इसका फर्स्ट पॉइंट था, to detect the presence of charge, कि charge की प्रेजेंस को ये डिटेक्ट कैसे करता है। अरे इस पे charge होगा तभी तो डिस्क पे जाएगा, डिस्क पर से रोड पे जाएगा, रोड पर से लीफ पे जाएगा और लीफ डाइवर्ज हो जाएगी, दूर दूर भाग जाएगी, रिपल्शन हो जाएगी उसके अंदर। तो इसका मतलब रोड पे charge है। अगर मान लो रोड पे कोई charge होता ही नहीं, ग्लास रोड न्यूट्रल होती, अगर ये न्यूट्रल होती ना यहाँ charge होता ना यहाँ charge होता ना लीफ पे charge होता और लीफ ऐसे ही रहती, कोई रिपल्शन नहीं होती। तो कंक्लूजन निकलता रोड के ऊपर कोई charge नहीं है। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट क्लियर कि किस तरह से जीएलई है वो charge की प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है। ठीक है, दूसरा point, to find the polarity of charge. अब देखो जो पोलैरिटी ऑफ charge है उसको कैसे डिफाइन करेगा। अब मान लो पोलैरिटी को डिफाइन करने के लिए हम यहाँ पे एक दूसरी रोड ले आते हैं, दूसरी रोड एबोनाइट की ले लेते हैं, एबोनाइट रोड। फर्स्ट स्टेप हमने यहाँ तक कर लिया। यहाँ तक करने के बाद इस रोड को हटा दो और एबोनाइट की रोड लेकर आओ जिसपे नेगेटिव charge हो। ठीक है, वो नेगेटिव charge पॉजिटिव charge से ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, जितना भी हो। ठीक है, दूसरी रोड ले आई। अब नेगेटिव है तो ये नेगेटिव charge जैसे ही टच करवाएँगे तो क्या होगा, क्या होगा, ऑब्वियसली पॉजिटिव नेगेटिव को न्यूट्रल करने की कोशिश करेगा। तो अगर नेगेटिव यहाँ पर, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल समझने के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पे चार नेगेटिव charge है और यहाँ पे पाँच पॉजिटिव charge है, तो जैसे ही चार नेगेटिव इस पर आया तो कितना बच गया, सिर्फ एक पॉजिटिव बच गया। समझ में आया कॉन्सेप्ट ये चार और पाँच का? इसका अपोजिट भी मान सकते हो, यहाँ पे पाँच मान सकते हो नेगेटिव और यहाँ पे प्लस चार मान सकते हो, फिर यहाँ पे एक नेगेटिव बच जाएगा। ठीक है, वो जो कॉन्सेप्ट रहेगा सेम रहेगा। तो ओवरऑल मतलब चाहे कोई भी ले इनमें से, ओवरऑल क्या है कि जो डिस्क है इस पर नेट charge कम हो गया, नेट charge डिक्रीज हो गया। कंक्लूजन तो यही निकलता है ना, अगर पहले वाली रोड और अब वाली रोड में कोई डिफरेंस है, मतलब पोलैरिटी बतानी है ना कि क्या दोनों चार्जेस अलग-अलग हैं, अगर ऐसा है तो नेट charge तो कम होगा। ठीक है, मान लो अगर दोनों अलग-अलग है तो नेट charge कम होगा, और अगर पोलैरिटी सेम है पहले भी पॉजिटिव था अब भी पॉजिटिव है, पहले भी नेगेटिव था अब भी नेगेटिव है, तो नेट charge जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। दोनों में से कोई भी केस ले सकते हो, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे नेट charge चेंज होगा, अगर नेट charge चेंज होगा तो रोड पे भी charge चेंज होगा, रोड पे charge चेंज होगा तो गोल्ड की लीफ पर भी charge चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो कॉन्सेप्ट आता है यहाँ पर, इस पर मान लो गोल्ड की लीफ पर नेट charge है वो डिक्रीज हो गया। डिक्रीज होने का मतलब जो नेट charge अगर डिक्रीज हो गया तो ये वाली जो लीफ है ना, इतनी रिपेल थी पहले, एक दूसरे से इतनी दूर थी, अब थोड़ा सा कम दूर हो जाएंगे ना, क्यों? क्योंकि इन पे charge कम हो गया, charge कम हो गया, रिपल्शन कम होगी, तो इनकी रिपल्शन कम होगी, रिपल्शन डिक्रीज हो जाएगी। और रिपल्शन डिक्रीज होने का मतलब हम बता देंगे कि जो नेट charge है वो कम हो गया, नेट charge डिक्रीज हो गया और नेट charge डिक्रीज हो गया, दैट मीन्स charge है वो अपोजिट साइन के हैं। समझ आया? नहीं आया? एक बार और देखते हैं। देखो इजी सा है बिल्कुल। यहाँ पे जो प्रोसेस है वो पोलैरिटी को डिटेक्ट करना, हमें ये बताना है कि जो charge है क्या वो दो बार हमने एक्सपेरिमेंट किया, दोनों बार सेम charge था या अलग-अलग था। मान लो जब हमने दो बार किया तो सेम charge था, और एक केस ऐसा हो सकता है दोनों में अपोजिट charge था, ठीक है। पहले पॉजिटिव रोड थी, ठीक है, दोबारा लेकर आए वो रोड भी अगर पॉजिटिव है तो मतलब सेम charge है, और अगर दोबारा लेकर आए नेगेटिव है तो अपोजिट charge है। अगर अपोजिट है तो इसका मतलब नेट charge डिक्रीज हो गया, नेट charge डिक्रीज हो गया तो लीफ पर भी charge डिक्रीज और उनकी रिपल्शन भी डिक्रीज, ठीक है। और जो रिपल्शन है वो डिक्रीज हो गई ना, तब हम बोलेंगे कि भाई रिपल्शन डिक्रीज हुई है, मतलब गोल्ड की लीफ पर charge डिक्रीज हुआ है। गोल्ड की लीफ पर charge डिक्रीज हो गया, that means net charge decrease हुआ है। नेट charge डिक्रीज हुआ है, इसका मतलब जो हमने दो बार इन दो गोल्ड की लीफ के पास, पास एक बार ये रोड लेकर आए हैं और एक बार ये वाली रोड लेकर आए हैं, और दोनों रोड पे अपोजिट charge था, तो इस तरह से हम पोलैरिटी बता सकते हैं। समझ आया? देखो एग्जाम के अंदर सिर्फ यूज करके हम पहले वाला स्टेप एक्सप्लेन कर सकते हैं इतना, ठीक है, दो या तीन नंबर में आता है, इतना पूरा लिखने की जरूरत नहीं, ये समझने के लिए है बस। ठीक है, थर्ड है to determine the potential difference. ये इजी सा है। potential difference हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? जो ये गोल्ड लीफ के डाइवर्जन है ये एक दूसरे से इतना दूर है या इतना दूर है या इतना दूर है, इस डाइवर्जन को मेज़र करके हम potential difference को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा जी एल ई। ठीक है, अब यहाँ पर एक पॉइंट और है, वो ये कि यहाँ पर कई बार प्लेटिंग कर दी जाती है। ये रही, इस ग्लास जार के पास में हमने क्या कर दी, प्लेटिंग कर दी, और वो प्लेटिंग किसकी होगी, मतलब चिपका दी, लेयर चिपका दी। और ये लेयर किसकी है, टिन की लेयर है। टिन की लेयर, टिन की लेयर किस लिए इंक्रीज लगाते हैं यहाँ पे, टू इंक्रीज इट्स सेंसिटिविटी। जो जीएलई है उसकी सेंसिटिविटी को इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर हमने टिन की लेयर लगा दी ताकि ये जीएलई बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करे। तो आई होप जीएलई क्लियर हो गया होगा। दोबारा से बता रही हूँ, ये वाला जो सेकंड वाला पॉइंट एक्सप्लेन करना है ये ऑप्शनल है, करना चाहो कर सकते हो, वरना स्टार्टिंग से काम चल जाएगा।